आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is human dental formula is, हमें बताना है ह्यूमन डेंटल फॉर्मूला क्या है। हमें पता है डेंटल फॉर्मूला में हम यहाँ पर फॉर्मूला बताएंगे अपने टीथ नंबर्स की जो कि प्रेजेंट होते हैं कहाँ पे, हमारे माउथ के अंदर। ओके, अब हम जानते हैं टीथ हमारे जॉ बोन्स से लगे होते हैं, हमारे जॉ बोन्स में प्रेजेंट होते हैं। अब यहाँ से अगर हम बात करेंगे तो जो टीथ होते हैं इनका मेन काम होता क्या है ये भी हम जान लेते हैं। तो ये जो फूड पार्टिकल्स होते हैं उनको कट करने का काम करते हैं, ऑल्सो ये क्रश करने का काम करते हैं इनको, एंड ऑल्सो ये क्या करते हैं, टीयरिंग का काम करते हैं। यानी हम कह सकते हैं जो भी फूड हम खाते हैं उनको छोटे-छोटे पीसेज में क्या करते हैं, ये एकदम पीस देता है, जो कि काम होता है हमारे टीथ का। टीथ टोटल चार तरीके के होते हैं, फोर टाइप्स के होते हैं, incisors, canines, premolars and molars. यानी ये टोटल चार तरीके के टीथ प्रेजेंट होते हैं हमारे माउथ के अंदर। अब अगर हम यहाँ पर डेंटल फॉर्मूला की बात करेंगे तो डेंटल फॉर्मूला हम लिखते हैं the number of each type of teeth in the upper jaw upon the number of each type of teeth in the lower jaw. तो ये होता है डेंटल फॉर्मूला लिखने का तरीका। यानी अगर हम यहाँ पर डेंटल फॉर्मूला को लिखेंगे तो जैसा कि हमें पता है कि चार तरीके के दांत होते हैं हमारे माउथ के अंदर। अब यहाँ अगर इनके फॉर्मूला को लिखें तो दो प्रेजेंट होंगे क्या, इंसीजर, इनको हम स्मॉल आई से लिख दे रहे हैं। ऑल्सो यहाँ पर एक प्रेजेंट होगा हमारा क्या, कैनाइन, जिसको हम सी से लिख दे रहे हैं। ऑल्सो यहाँ पर दो प्रेजेंट होते हैं प्रीमोलर, ओके, इसको हम पी एंड एम से लिख दे रहे हैं। एंड ऑल्सो क्या प्रेजेंट होता है, तीन प्रेजेंट होते हैं क्या, मोलर, जिसको हम यहाँ एम से लिख दे रहे हैं। यानी ये हो जाएगा अपर जॉ के दांतों की संख्या, के अपर जा के दांतों की संख्या अपॉन लोअर जा के दांतों की संख्या अगर हम देखें तो अगेन दो इंसीजर के, एक क्या हो जाएगा कैनाइन, दो प्रीमोलर एंड ऑल्सो तीन क्या हो जाएगा मोलर। और ये होता है इंटू टू, ओके, क्योंकि दोनों साइड के दांतों को मिलाकर हमें लिखना है यहाँ पे। यानी अगर नॉर्मल फॉर्मूला देखें तो होता है दो एक दो तीन अपॉन दो एक दो तीन into two is equal to total कितने होते हैं एडल्ट में दांतों की संख्या थर्टी टू। सो यहाँ से अगर हम अपना राइट आंसर मार्क करेंगे तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हमारा मिलेगा हमें ऑप्शन वन में, बाकी के ऑप्शन यहाँ पर रॉन्ग है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।